Film के शुरू में दिखाया जाता है कि सन 1823 में एक बहुत घने जंगल में 45 लोग हैं। वो सारे के सारे जानवरों का शिकार करके उनकी खालों को बेचकर व्यापार करते थे। इन सब में एक आदमी होता है ग्लास और उसका बेटा हॉक। ये सब जब जंगल में होते हैं तो इन पर आदमखोर कबीले के लोग हमला कर देते हैं और इनके बहुत से लोग मर जाते हैं। और वो इन पर हमला इसलिए करते हैं क्योंकि कबीले के सरदार की बेटी को किसी ने अगवा कर लिया होता है और उन्हें लगता है कि ये काम इन लोगों का है। इनके बहुत सारे लोग मर चुके हैं और अब ये सिर्फ 10 लोग ही बचे हैं और ये लोग कश्ती में जान बचाकर वहां से निकलते हैं। लेकिन खतरा अभी भी है क्योंकि ये सब लोग जानते हैं कि ये पूरा इलाका उस आदमखोर कबीले का है और नदी में बहती कश्ती को वो कहीं से भी देखकर हमला कर सकते हैं। अब यहाँ इन्हें समझ नहीं आ रहा कि क्या किया जाए। तभी इनका कैप्टन ग्लास से पूछता है कि इन्हें क्या करना चाहिए। ग्लास बोलता है कि हमें इस कश्ती को छोड़कर पैदल जंगल के रास्ते जाना चाहिए। ग्लास की ये बात सुनकर एक आदमी कहता है कि नहीं, अगर ऐसा किया तो वो लोग हमें जल्दी मार देंगे, जमीनी रास्ते से घर जाते जाते हफ्तों लग जाएंगे। लेकिन ग्रुप का हेड कहता है कि इस इलाके को ग्लास बहुत अच्छे तरीके से जानता है, तो वही हमें सही सलामत पहुंचाएगा। जमीनी रास्ते से जाने का फैसला करते हैं। वो सब कश्ती से उतर जाते हैं और कश्ती को वहीं छोड़ देते हैं ताकि कबीले वालों को वो कश्ती कहीं दूर मिले। असल में वो लोग कहीं और चले जाएं। वो अपनी सारी खालें पत्थरों के नीचे छुपा देते हैं ताकि वो लोग जब भी वहां आएं खालें उन्हें मिल जाएं। अब ये लोग जंगल के रास्ते चलना शुरू कर देते हैं और अब इनकी मुश्किल और बढ़ने वाली है क्योंकि यहाँ की सर्दी बहुत खतरनाक होती है और वो मौसम बस आने ही वाला है। इनका रास्ता बहुत लंबा है लेकिन इनके पास अभी कोई और चारा भी तो नहीं है और अब ये लोग ठंड का सामना करने को भी तैयार हैं। ये लोग जंगल में अपना सफर जारी रखते हैं। रात हो जाती है और ये लोग जंगल में ही सो जाते हैं। सुबह होती है तो कबीले के लोग इनकी कश्ती तक पहुंच जाते हैं। इनका कश्ती को छोड़ने का फैसला बिल्कुल ठीक था, लेकिन कश्ती में कोई मौजूद ही नहीं होता। तभी वो समझ जाते हैं कि वो जंगल के रास्ते पैदल गए हैं। तभी एक आदमी बोलता है कि हमें उस तरफ पैरों के निशान मिले हैं। अब कबीले के लोग फैसला करते हैं कि सब उनके पीछे जाएंगे। आदमखोर इन्हें मारना चाहते हैं और ये लोग लगातार आगे बढ़ रहे हैं। पूरा दिन पैदल चलने के बाद रात को ये लोग एक जगह रुककर सो जाते हैं। सुबह सबसे पहले ग्लास की आंख खुलती है। वो बंदूक उठाता है और जंगल में टहलने के लिए चला जाता है। तभी उसे लगता है कि उसके पास कोई है। वो चौकन्ना हो जाता है। उसे भालू के बच्चे नजर आते हैं। इससे पहले कि ग्लास वहां से जाता, भालू उस पर हमला कर देता है। ग्लास की बंदूक गिर जाती है और भालू उसे जख्मी कर देता है। वो जमीन पर जख्मी पड़ा होता है। भालू कुछ दूर जाता है और ग्लास बड़ी मुश्किल से अपनी बंदूक उठाता है और भालू एक बार फिर ग्लास पर हमला कर देता है, लेकिन इस बार ग्लास गोली चला देता है। लेकिन गोली का भालू को ज्यादा असर नहीं होता। ग्लास बहुत ज्यादा जख्मी हो चुका है और भालू एक बार फिर ग्लास से दूर चला जाता है। ग्लास के पास एक चाकू है। वो बड़ी मुश्किल से चाकू निकालता है। अब भालू भी कुछ लड़खड़ा चुका है।
लेकिन फिर भी वो तीसरी बार ग्लास पर हमला करता है और अब ग्लास भालू को लगातार चाकू से वार करता है और वो दोनों एक ढलान से नीचे गिर जाते हैं और भालू ग्लास के ऊपर गिर जाता है। लेकिन अब भालू मर चुका है और ग्लास बिल्कुल मरने के करीब है, क्योंकि भालू ने उसका गला पूरी तरह से फाड़ डाला है। वो बेहद जख्मी है और दर्द से कर्रा रहा है। तभी ग्लास के साथी उसे ढूंढते हुए वहां आ जाते हैं और वो देखते हैं कि वो भालू के नीचे है। वो ग्लास को भालू के नीचे से निकाल कर अपने साथ ले जाते हैं। उनमें से एक आदमी ग्लास के जख्मों को सीना शुरू करता है। उसका गला बुरी तरह से जख्मी है और उसका पैर भी टूट चुका है, यानी वो अब चल भी नहीं सकता। उसके साथी सोचते हैं कि अब ये जिंदा नहीं बचेगा। वहीं दूसरी तरफ कबीले के लोगों के पास इनकी खालें होती हैं और वो इन खालों के बदले कुछ लोगों से बंदूकें और घोड़े ले लेते हैं। इससे पहले कबीले के लोग इन पर तीर कमान से हमला करते थे, लेकिन अब उनके पास बंदूकें और घोड़े हैं, यानी उनकी जान अब और खतरे में है। ग्लास के साथी उसके लिए लकड़ी का एक स्ट्रेचर बनाते हैं और ग्लास को लेकर आगे बढ़ने लगते हैं, लेकिन आगे पूरा चढ़ाई का रास्ता है और ग्लास के साथ इस चढ़ाई पर चढ़ना तकरीबन नामुमकिन है। तभी उनका कैप्टन कहता है कि ग्लास के मुंह पर कपड़ा रख दो। वो ग्लास को गोली मारने वाला होता है क्योंकि वो तड़प रहा होता है और ग्लास को लेकर जाना तकरीबन नामुमकिन होता है, लेकिन उसका बेटा उसे ऐसा करने से रोक देता है और कैप्टन को इस पर तरस आ जाता है क्योंकि ये सब लोग ग्लास की वजह से ही तो बचे हुए हैं। वो साथियों से कहता है जो ग्लास के साथ यहाँ रुका उसे कंपनी की तरफ से सत्तर डॉलर दिए जाएंगे। उसका मकसद होता है कि ग्लास को नेचुरल डेथ मिले और जब वो मर जाए तो उसकी आखिरी रसूमात अदा करके ये लोग भी वापस आ जाएं। ग्लास का बेटा कहता है कि मैं रुकूंगा। एक और लड़का कहता है कि मैं भी रुकूंगा, चाहे सत्तर डॉलर ना मिले। एक और आदमी जिसका नाम फिट्स होता है वो कहता है कि सत्तर डॉलर तो बहुत ही कम है। तभी कैप्टन कहता है कि ठीक है सौ डॉलर। तभी ग्लास का बेटा और दूसरा लड़का कहते हैं अगर तुम चाहो तो हमारे डॉलर भी रख सकते हो। और तभी फिट्स कहता है कि तीन सौ डॉलर से मैं अपना घर खरीद सकता हूँ, और वो भी उनके साथ वहीं रुक जाता है। अब ये तीन लोग ग्लास के साथ रुक जाते हैं और बाकी सब चले जाते हैं। ग्लास की हालत बहुत खराब है। फिट्स को लगता है कि ये जल्द ही मर जाएगा, लेकिन ग्लास अभी भी जिंदा है। एक शाम जब ग्लास अकेला होता है तो फिट्स उसके पास आकर कहता है कि तुम मरते क्यों नहीं, तुम्हारी वजह से हम सब मर जाएंगे, लेकिन अगर तुम मर जाओ तो तुम अपने बेटे और हम सबकी जान बचा सकते हो, क्योंकि अगर कबीले के लोग यहाँ आ गए तो हम सब मर जाएंगे। और अब मैं तुम्हारे नाक और मुंह बंद करने वाला हूँ। अपनी पलकें झपकाओ और मुझे ये करने की परमिशन दो। लेकिन ग्लास अपनी आंखें नहीं झपकाता। फिट्स कहता है कि तुम्हें अपनी आंखें झपकाने की जरूरत नहीं है। और फिर वो इसका नाक और मुंह बंद करने लगता है। ग्लास तड़पने लगता है और तभी अचानक ग्लास का बेटा बंदूक के पिछले हिस्से से आदमी के सर पर वार करता है और फिट्स को दूर गिरा देता है। फिट्स उसे ये समझाने की कोशिश करता है कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, लेकिन ग्लास का बेटा उस पर बंदूक तान लेता है। फिट्स उससे बंदूक छीन लेता है और एक चाकू से ग्लास के बेटे को मार देता है। ग्लास का गला जख्मी है और पैर भी टूटा हुआ है, ना वो चिल्ला सकता है और ना ही चल सकता है। वो बेबसी से अपने बेटे को मरता हुआ देख रहा होता है। फिर उसके बेटे को मारकर एक जगह पर छुपा देता है ताकि तीसरा लड़का उसे ना देख सके। जब वो तीसरा लड़का ब्रीजर वहाँ आता है तो ग्लास उसे कुछ बता भी नहीं पाता। रात होती है और वो लोग सो जाते हैं। सुबह फिर ब्रीजर के कान में कहता है कि यहाँ से कुछ दूर बीस के करीब आदमखोर हैं और वो यहीं आ रहे हैं। ब्रीजर डर कर पूछता है कि हॉक कहाँ है। फिर उसे कहता है कि अगर वो जिंदा हुआ तो ढूंढ लेगा। लड़का कहता है कि ग्लास अभी जिंदा है और हमने कैप्टन से वादा किया हुआ है कि इसकी नेचुरल डेथ के बाद ही यहाँ से जाएंगे। ये सुनने के बाद फिट्ज ग्लास को बुरी तरह से खींचता है और फिट्ज उसे एक गड़े में डालकर उस पर मट्टी डालने लगता है। लेकिन फिट्ज उसे कहता है कि ये आज नहीं तो कल मर ही जाएगा। जैसा कि हमने वादा किया था कि इसकी आखिरी रसूमात पूरी करेंगे, तो मैं इस पर मट्टी डाल रहा हूँ। वो ग्लास पर थोड़ी सी मट्टी डालता है और वहाँ से चला जाता है और उस लड़के से कहता है कि तुम भी जल्दी आ जाओ। हालांकि वो लड़का जाना नहीं चाहता, लेकिन उसे अपनी जान का भी खतरा होता है। वो ग्लास के ऊपर एक बोतल रखता है और वहाँ से चला जाता है। उसे नहीं पता होता कि वहाँ कोई आदमखोर नहीं है और फिर झूठ बोल रहा है। अब ग्लास वहाँ अकेला रह जाता है। वो मरने के करीब है और तड़प रहा है। ग्लास कुछ देर वहीं पड़ा रहता है। फिर वो बड़ी मुश्किल से रेंगता हुआ अपने बेटे के पास पहुंचता है और अपने बेटे की लाश पर सर रखकर एक घंटे लेटा रहता है। फिर उसे भूख लगती है। उसे मछली का ढांचा नजर आता है जिस पर कुछ सूखा हुआ गोश्त लदा होता है। वो खा लेता है। फिर वो देखता है कि पहाड़ के नीचे नदी है। बड़ी मुश्किल से रेंगता हुआ वो नदी तक पहुंचता है। वो पानी पीता है, लेकिन सारा पानी गले से बाहर निकल आता है क्योंकि वो कटा होता है। ग्लास के पास कुछ बारूद होता है। वो उसे अपने जख्मों पर लगाता है। वो बारूद में चिंगारी लगाता है ताकि उसकी फटी हुई जिल्द आपस में चिपक जाए। आग लगने की वजह से उसे इतना दर्द होता है कि वो बेहोश हो जाता है। उसके बाद वो कितने दिन तक वही नदी के किनारे रहता है। वो पानी पीकर और घास खाकर अपने आप को जिंदा रखता है। एक दिन आदमखोर वहाँ आ जाते हैं, लेकिन ग्लास अपनी जान बचाकर नदी में कूद जाता है और बहते हुए नदी के दूसरे किनारे पर पहुंच जाता है। कुछ और दिन को वहाँ गुजारता है। अब वो पहले से कुछ ठीक है और लकड़ी के सहारे चल भी लेता है। नदी के किनारे रहने की वजह से पानी की कोई कमी नहीं है, लेकिन खाना अभी भी नहीं मिल पाता। कभी कभार वो एक आधी मछली पकड़ लेता है, लेकिन ये काफी नहीं है। एक रात वो एक तरफ से आग की लपटें उठती हुई देखता है। वो उस तरफ जाता है। वहाँ एक आदमी ने एक बहुत बड़ा शिकार किया होता है और उसे खा रहा होता है। वो आदमी ग्लास को देखता है तो इस पर तीर कमान तान देता है। फिर ग्लास जल्दी से इशारे से समझाता है कि मुझे खाना चाहिए, पर मेरी ये हालत एक जंगली भालू ने की है। और ये आदमी भी अकेला होता है क्योंकि इसके घर वालों और गांव को उसी आदमखोर कबीले ने जला दिया होता है। वो उसे खाना देता है और कहता है कि तुम मेरे साथ रह सकते हो। और उसके बाद वो दोनों आदमी के घोड़े पर बैठकर आगे बढ़ते हैं। उसी तरफ वो लड़का और फिट्ज वापस जा रहे होते हैं तो फिट्ज की बातों से लड़के को अंदाजा हो जाता है कि वहाँ कोई आदमखोर नहीं था और फिट्ज ने झूठ बोला था, लेकिन फिट्ज फिर भी उसे अपनी बातों में फंसा लेता है। वो दोनों एक ऐसे गाँव में पहुँचते हैं जिसे बेदर्दी से जला दिया होता है। वहाँ उन्हें घोड़े मिलते हैं और वो उन पर बैठकर आगे पहुंच जाते हैं। पहुंचने से पहले फिट्ज उस लड़के को कुछ भी बताने से मना करता है वो कहता है कि अगर ग्लास के बारे में किसी को पता चल गया तो वो इन्हें सूली पर लटका देंगे। अब वो दोनों कैप्टन के पास पहुंचते हैं। कैप्टन पहले से ही वहां होता है और अपने वादे के मुताबिक वो दोनों को सौ सौ डॉलर देता है और वो लड़का जिसका नाम फ्रीजर है पैसे लिए बगैर ही वहां से चला जाता है। फिर कहता है कि वो सदमे में है और उसके पैसे भी लेकर वहां से निकल जाता है, जबकि असल में वो लड़का शर्मिंदा होता है। दूसरी तरफ ग्लास और वो आदमी सफर कर रहे होते हैं कि बर्फ का तूफान आने लगता है। ग्लास तो पहले ही बीमार होता है, इसलिए वो बेहोश हो जाता है। फिर वो आदमी ग्लास के लिए लकड़ी का एक छोटा सा झोंपड़ा बनाता है और उसके सारे कपड़े उतार कर झोंपड़े के अंदर रख देता है और उसे चारों तरफ से ढककर सामने आग जला देता है ताकि उसे थोड़ी गर्मी मिले। ग्लास जब सुबह उठता है तो देखता है कि आदमी कहीं भी नहीं है। थोड़ा आगे जाता है तो देखता है कि उसे कुछ लोगों ने फांसी लगाकर ट्रक पर लटका दिया है। ये फ्रांसीसी लोगों का काम होता है। ग्लास उनके घोड़ों तक पहुंचता है। वहाँ एक फ्रांसीसी एक लड़की के साथ रेप कर रहा होता है। ग्लास इस लड़की को इस आदमी से बचाता है, कुछ लोगों पर गोली चलाता है और घोड़े पर बैठकर वहां से भाग जाता है। वो रात एक दरख्त के नीचे गुजारता है। सुबह होती है तो वो देखता है कि कबीले वाले बस उस तक पहुंचने ही वाले हैं। वो गोलियां चलाते हुए घोड़े पर बैठकर वहां से भाग जाता है और अब इन आदमखोर लोगों के पास भी घोड़े होते हैं। वो इसका पीछा करते हैं। ग्लास के सामने एक गहरी खाई है और अब वो रुक नहीं सकता। वो घोड़े के साथ ही खाई में छलांग लगा देता है। वो सीधा बर्फ में जाकर गिरता है। घोड़ा गिरते ही मर जाता है, लेकिन ग्लास अभी भी जिंदा है। वो बच तो गया है, लेकिन ठंड से जरूर मर जाएगा, क्योंकि जो खाल इसने अपने ऊपर ओढ़ी थी वो वहीं छूट जाती है। वो घोड़े के पेट को काटता है और सब कुछ बाहर निकालकर उसके अंदर सो जाता है। वो सारी रात वहीं रहता है और सुबह उठकर आगे बढ़ता है। दूसरी तरफ दिखाते हैं कि कैप्टन और उसके बाकी साथियों के पास एक आदमी आता है। वो एक सर्वाइवर होता है और उनसे आसरा मांगता है। वो लोग इस सर्वाइवर से पैसे मांगते हैं। वो इन्हें कुछ पैसे देता है और एक बोतल देता है। ये वही बोतल होती है जो ब्रीजर ग्लास के ऊपर रखाया था। उसे लगता है कि ग्लास का बेटा हॉक जरूर जिंदा है। वो पूछता है कि ये बोतल तुम्हें कहाँ से मिली। वो आदमी बताता है कि यहाँ से तीस मील दूर एक जगह पर गिरी हुई मिली। ब्रीजर और उसके साथी हॉक को ढूंढने के लिए उस जगह जाते हैं, लेकिन फिट्ज समझ जाता है कि हो ना हो ग्लास अभी जिंदा है। जब कैप्टन और उसके साथी उस जगह पहुंचते हैं तो वहां उन्हें ग्लास मिलता है। कैप्टन ग्लास को देखकर हैरान रह जाता है, क्योंकि फिट्ज और ब्रीजर ने बताया होता है कि ग्लास मर चुका है। कैप्टन ब्रीजर को गिरफ्तार करने का कहता है और गुस्से में कैंप वापस आ जाता है, लेकिन वहाँ फिट्ज मौजूद ही नहीं होता। वो उसे ढूंढता है लेकिन फिट्ज उसे कहीं नहीं मिलता। कैप्टन जब अपने कमरे में जाता है तो फिट्ज उसकी तिजोरी में से सारा पैसा लेकर भाग गया होता है। कैप्टन उसे ढूंढने का फैसला करता है, जिस पर ग्लास कहता है कि मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगा और साथ ये भी बताता है कि ब्रीजर बेकसूर है। फिर वो दोनों फिट्ज को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। वो उसके घोड़े के पैरों के निशानों का पीछा करते हैं, लेकिन एक जगह पर निशान खत्म हो जाते हैं। वो दोनों अलग होकर उसे ढूंढने लगते हैं। कैप्टन उसे ढूंढ ही रहा होता है कि अचानक फिट्ज एक साइड से निकलकर उसे गन पॉइंट पर ले लेता है।
कैप्टन कहता है कि तुम पर खून का इल्ज़ाम है, तुम मेरे साथ वापस चलो। लेकिन फ्रिट्ज उसे गोली मार देता है। गोली की आवाज़ सुनकर ग्लास वहां आ जाता है और उसे कैप्टन की लाश नजर आती है, लेकिन आसपास कोई नहीं होता। फिर ग्लास लकड़ी की एक बड़ी सी टहनी तोड़कर कैप्टन की पीठ पर लगा देता है और घोड़े पर बिठा देता है और खुद पीछे वाले घोड़े पर लाश की तरह लेट जाता है ताकि फ्रिट्ज कैप्टन को ग्लास समझकर हमला कर दे, और ऐसा ही होता है। फ्रिट्ज आगे वाले इंसान पर गोली चलाता है और कैप्टन घोड़े से नीचे गिर जाता है। फ्रिट्ज को लगता है कि ग्लास मर चुका है। वो आहिस्ता आहिस्ता लाश के पास आता है। जब वो लाश के पास पहुंचता है तो वो देखता है कि ये तो कैप्टन है। तभी ग्लास उठकर उस पर गोलियां चला देता है। एक गोली उसके कंधे पर लगती है, लेकिन वो वहां से भाग जाता है। ग्लास उसका पीछा करता है और वो लोग एक नदी के किनारे पहुंच जाते हैं। वहां दोनों की बहुत लड़ाई होती है और वो दोनों बुरी तरह जख्मी हो जाते हैं। फिर दूसरे किनारे कबीले के लोग आ जाते हैं जो इन्हें मारना चाहते हैं। ग्लास जब फ्रिट्ज को मारने लगता है तो उसे उस आदमी की याद आती है जिसने उसे खाना दिया होता है। उसने एक बार कहा था कि बदला लेना खुदा के हाथ में है, इंसान के हाथ में नहीं, और वो उसे नदी में छोड़ देता है। वो नदी में बहते हुए दूसरे किनारे पर पहुंच जाता है जहां कबीले के लोग उसे मार देते हैं। इसके बाद वो नदी पार करके ग्लास के पास आ जाते हैं, लेकिन उसे नहीं मारते। जिस लड़की को ग्लास ने बचाया होता है वही कबीले के सरदार की बेटी होती है और वो ग्लास को जिंदा छोड़कर आगे चले जाते हैं। ग्लास को अपनी बीवी की रूह नजर आती है। उसकी आंखों में आंसू होते हैं और उसकी सांसें गहरी हो जाती हैं। Thanks for watching.